भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में मुख्य रूप से भाग लेने वाले सेनानी में Tatya Tope का नाम मुख्य रूप से लिया जाता है। इनका वास्तविक नाम Ramachandra Panduranga Yawalkar था, लेकिन सब इनको प्यार से तात्या कहते थे। इनका जन्म एक ब्राह्मण इनका जन्म एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इनका अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान रहा है। Tatya Tope भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के एक सेना नायक थे। भारत को आजादी दिलाने में इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा है। जब वीर झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, नाना साहब पेशवा, राव साहब जैसे वीर लोग इस दुनिया से विदा लेकर चले गए थे, तब वह लगभग एक साल तक अंग्रेजों के विरुद्ध लगातार विद्रोह करते रहे। Tatya Tope जी का जन्म सन 1814 में महाराष्ट्र के नासिक जिले के येवला नाम के एक गांव में हुआ था। इनका जन्म एक पंडित परिवार में हुआ था। ये आठ भाई बहन थे, जिनमें ये सबसे बड़े थे। इनके पिता पांडुरंग राव भट्ट पेशवा बाजीराव द्वितीय के धर्मदाय विभाग के प्रमुख थे। उनकी विद्वत्ता एवं कर्तव्य पारायणता देखकर बाजीराव ने उन्हें राज्यसभा में बहुमूल्य नवरत्न जड़ित टोपी देकर उनका सम्मान किया था। तब ये उनका उपनाम टोपे पड़ गया था। इनकी शिक्षा मनुबाई रानी लक्ष्मीबाई के साथ हुई। जब ये बड़े हुए तो बाजीराव ने तात्या को अपना मुंशी बना लिया। Tatya Tope तेज और साहसी थे। सन अठारह सौ सत्तावन में जब जंग प्रारंभ हुई तब तात्या ने बीस हजार सैनिकों के साथ मिलकर अंग्रेजों को कानपुर छोड़ने पर मजबूर कर दिया। इन्होंने कालपी के युद्ध में झांसी की रानी की मदद की। नवंबर अठारह सौ सत्तावन में इन्होंने ग्वालियर में विद्रोहियों की सेना एकत्र की और कानपुर जीतने के लिए प्रयास किया, लेकिन यह संभव नहीं हो सका। इसका मुख्य कारण यह था कि ग्वालियर के एक पूर्व सरदार मानसिंह ने जागीर के लालच में अंग्रेजों से हाथ मिला लिया, जिससे ग्वालियर फिर से अंग्रेजों के कब्जे में आ गया। जब तक तात्या नाना साहब के साथ थे, वे कभी अंग्रेजों से कभी नहीं हारे, जिसमें छुपकर अचानक से दुश्मन पर प्रहार तब किया जाता है जब दुश्मन युद्ध के लिए तैयार ना हो और आक्रमणकारी युद्ध के बाद अदृश्य हो जाते हैं। Tatya Tope ने विंध्या की खाई से लेकर अरावली पर्वत श्रृंखला तक अंग्रेजों से गुरिल्ला पद्धति से वार किया। अंग्रेज Tatya Tope जी को 28 मील तक पीछा करने के बाद भी पकड़ नहीं पाए थे। वीर शिवाजी के राज्य में जन्मे Tatya Tope जी ने उनकी गुरिल्ला युद्ध को अपनाते हुए अंग्रेजों का सामना किया था। झांसी पर ब्रिटिश का आक्रमण होने पर लक्ष्मीबाई ने तात्या से सहायता मांगी। तब तात्या ने पंद्रह हजार सैनिकों की टुकड़ी झांसी भेजी। तात्या ने कानपुर से निकलकर बेतवा, कूच, कालपी होते हुए ग्वालियर पहुंचे थे, लेकिन इससे पहले ये स्थिर हो पाते वो जनरल रोज से हार गए और इस युद्ध में रानी लक्ष्मीबाई वीरगति को प्राप्त हुई। तात्या की मृत्यु का मुख्य कारण मानसिंह से मिले धोखे की वजह से हुई। राजगद्दी के लालच में मानसिंह ने अंग्रेजों को गुप्त सूचना सात अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ को गिरफ्तार कर लिया था। शिवपुरी में उन्हें अठारह अप्रैल अठारह सौ उनसठ को फांसी पर चढ़ा दिया गया था। ये थी कहानी Tatya Tope. वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।